दोस्तों, दुनिया का वो अनोखा देश जहां गाड़ी का तेल खत्म होना है कानूनी अपराध, सजा का भी प्रावधान है। तानाशाह हिटलर का देश जर्मनी का नाम तो आपने जरूर ही सुना होगा। जी हां, वही तानाशाह हिटलर जिसकी वजह से द्वितीय विश्वयुद्ध हुआ था। भले ही द्वितीय विश्वयुद्ध के कारण यह देश बिल्कुल कंगाल हो चुका था, लेकिन आज इसकी गिनती दुनिया के सबसे ताकतवर देशों में की जाती है। इंजीनियरिंग के क्षेत्र में आज पूरी दुनिया में सबसे पहला नाम किसी देश का आता है तो वो है जर्मनी। इस देश से जुड़े और भी कई रोचक तथ्य हैं जिनके बारे में जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। जर्मनी एक ऐसा देश है जहां आप हाईवे पर जितनी मर्जी हो उतनी रफ्तार से गाड़ी चला सकते हैं। गाड़ी की रफ्तार को लेकर जर्मनी में कोई भी सजा का प्रावधान नहीं है, लेकिन यहाँ बीच रास्ते में अगर आपकी गाड़ी का ईंधन खत्म हो जाता है तो इसे अपराध की श्रेणी में माना जाता है। इसके लिए आपको सजा हो सकती है या जुर्माना भी लगाया जा सकता है। आमतौर पर लोग किसी को फ़ोन करते हैं या फ़ोन उठाते हैं तो सबसे पहले हेलो ही बोलते हैं और उसके बाद बात करना शुरू करते हैं। लेकिन यहाँ के लोग फ़ोन पर हेलो बोलने की बजाय सीधे अपना नाम बताकर ही बातचीत करना शुरू कर देते हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा चिड़ियाघर जर्मनी में ही मौजूद हैं। इसके अलावा दुनिया का सबसे ऊंचा चर्च भी यहीं पर है, जिसका नाम उल्म सेंटर है। इस चर्च की ऊंचाई करीब 530 फीट है। यह इतना बड़ा है कि इसमें 2000 लोग एक साथ आराम से बैठ सकते हैं। शायद आपको पता ना हो, लेकिन दुनिया की सबसे पहली पत्रिका सोलह ईस्वी में जर्मनी में ही प्रकाशित हुई थी। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि सबसे ज़्यादा किताबें छापने वाले देशों की सूची में जर्मनी का नाम भी शामिल है। यहाँ प्रत्येक वर्ष 94,000 यानी कि चौरानवे हज़ार से अधिक किताबें छपती हैं। आमतौर पर भारत समेत कई देशों में लोग किसी को एडवांस में यानी कि समय से पहले बर्थडे विश यानी कि जन्मदिन की शुभकामनाएं दे देते हैं, लेकिन जर्मनी में ऐसा करना बैड लक माना जाता है। यहाँ लोग सिर्फ जन्मदिन के दिन ही किसी को बधाई या शुभकामना देते हैं। ऐसे ही इम्पोर्टेंट और रोचक तथ्यों की जानकारी के लिए देखते रहिए आपका अपना फेवरेट पसंदीदा YouTube channel Pradeep legal help. मैं आपका मित्र प्रदीप गौड़ एडवोकेट, विनम्रता के साथ धन्यवाद।